हाय दोस्तों, कैसे हो आप सभी? तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ छः ऐसे सॉरी सेवन ऐसे स्टॉक के बारे में जो एक तरह से कंपाउंडर रह चुके हैं और अपने 52 वीक्स लो के आसपास फिलहाल ट्रेड करें। कुछ स्टॉक 10 मंथ्स लो ट्रेड कर रहे हैं, लेकिन सारी ही कंपनी बेहतर है, राइट। मार्केट का एक कड़वा सच मैं आपको बताता हूँ। मार्केट का कड़वा सच ये है कि हर किसी को पता है कि निफ्टी आज 16,200 पे है, तो पाँच साल के बाद निफ्टी 22,000 23,000 के आसपास होगा, नो डाउट। लेकिन हर किसी के अंदर पेशेंस नहीं है, क्योंकि एवरी सेकेंड एवरी डे वो चेक करते हैं उनका स्टॉक ऊपर गया कि नीचे गया। जो इन्वेस्टर की बात कर रहा हूँ, इसके लिए मार्केट में 95 टू 96 परसेंट के आसपास सिर्फ ट्रेडर है, बाकी 4 परसेंट इन्वेस्टर है, जिसमें बड़े-बड़े निवेशक आते हैं जिनको पता है कि एक साल का मतलब होता है 365 डेज। वो एक अच्छे बिजनेस को बाय करते हैं और उसको छोड़ देते हैं, जो भी उनका प्लानिंग है 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल का, राइट। तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। मार्केट आज 16,200 पे, मे बी आपने अगर मेरा निफ्टी चार्ट एनालिसिस देखा रहेगा, जाकर के देख लेना। अगर यहाँ तक अगर आता है मार्केट 15,800, 15,700, मे बी आपका पोर्टफोलियो और डाउन हो सकता है। लेकिन ये सच याद रखो, जो कड़वा सच है कि जो स्टॉक का बिजनेस बेहतर है वो सारी की सारी कंपनी ऊपर चली जाएगी। आज के टाइम पे ऑलमोस्ट कहूँ तो 50 बिलियन डॉलर के आसपास पैसा एफ I I ने मार्केट से पूरा निकाल लिया है लास्ट सेवन टू एट मंथ्स के अंदर में। और वहीं पे 50 बिलियन डॉलर के आसपास पैसा हम जो रिटेल इन्वेस्टर है उन्होंने इस मार्केट को पूरा सपोर्ट करके रखा है। जिस दिन एफ I I market में आना स्टार्ट करेंगे और उनके पास कोई और बेटर अपॉर्चुनिटी नहीं है या दूसरी कंट्री नहीं है जहां पे डेमोग्राफी बेहतर हो, डेवलपिंग नेशन हो, फेवरेबल पॉलिसीज हो, जहां पे आपका अडानी हो या अंबानी हो, हर कोई इन्वेस्ट कर रहा है, क्योंकि उनको पता है पाँच साल के बाद इंडिया का स्टोरी कुछ अलग होगा, बाईस से तेईस हजार के आसपास निफ्टी होगा, राइट। तो आज वो निवेश कर रहे हैं। तो जब एफ I I market में एंटर करना स्टार्ट करेंगे तब आपको अपॉर्चुनिटी बिल्कुल नहीं मिलेगा और मार्केट अपना ऑल टाइम हाई मारना चालू करेगा। जैसे ही सत्रह हजार, सत्रह हजार सौ या सत्रह हजार दो सौ को क्रॉस कर, सत्रह हजार चार सौ या चार, चार सौ पाँच सौ के आसपास क्रॉस करता है, मार्केट आपका ऑल टाइम हाई मारना चालू करेगा और रिवर्सल आपको देखने मिल जाएगा। तो ये साल पूरा प्रॉफिट बुकिंग के अंदर में, लेकिन यहाँ पे कुछ सेवन टू एट कंपनीज के बारे में बताऊंगा जो आप जानने के बावजूद आप उस स्टॉक को बाय करके होल्ड करने का पेशेंस नहीं रखते हो, रख सकते हो। क्योंकि बहुत सारे लोग यही, बहुत सारे लोग मुझे कॉल करते हैं, सर आप कैसे होल्ड कर लेते हो, आप कैसे चिल रह पाते हो। सिंपल है, मार्केट नीचे था, जब ऊपर था तो हम बहुत खुश थे, जब नीचे तो हम तभी भी खुश है क्योंकि कंपनीज मैंने अच्छे बाय करके रखे हैं। तो आज मे बी नेगेटिव में, मे बी एक साल के बाद देखूं वही चीज़ मुझे 20%, 40%, 100% ऊपर दिखाई देगा, इसके लिए मैं रिलैक्स करता हूँ। तो बिजनेस को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है जो भी कंपनी आप बाय करते हो। सो यहाँ पे आप मुझे इस चैनल को सपोर्ट करना है तो सब्सक्राइब करो और आपको सीखना है ताकि मैं जिस तरह से कूल रहता हूँ आप भी कूल रहना, तो उसके लिए सीखना पड़ेगा कि स्टॉक एनालिसिस कैसे करते हैं, फंडामेंटल रिसर्च कैसे करते हैं, टेक्निकल रिसर्च कैसे करते हैं। तो यहाँ पे आकर के आप Finkaro डॉट कॉम पे क्लिक करना, आपको सीधा मेरे वेबसाइट पे ले जाएगा ताकि आप जा करके फ्री में कोर्स को एनरोल कर सको और सीख सको। ये हंड्रेड परसेंट गारंटीड कोर्स और रिफंडेबल था जब मैं पढ़ाता था। अभी के टाइम पे फिलहाल मैंने पॉज लिया ताकि मैं कम से कम दस हज़ार स्टूडेंट्स को अक्रॉस इंडिया में पढ़ा सकूँ, उनको रीच कर सकूँ। इसके लिए मैंने इनिशिएटिव चालू किया है सो that India में जितने भी अंडर प्रिविलेज लोग हैं, जिनके पास पैसा नहीं है, ग्रो करना चाहते हैं, stock market में सीखना चाहते हैं, भले इक्विटी रिसर्च में फाइनेंशियल एनालिस्ट बनना चाहते हैं, जो भी, तो इस कोर्स से वो कर सकते हैं। ये हंड्रेड परसेंट गारंटीड है, राइट। ये आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर देगा इनिशियल स्टेज में। तो यहाँ जाकर के आप ज्वाइन कर लेना, राइट। टेन थाउजेंड का टारगेट है, ऑलमोस्ट मेरे ख्याल से हज़ार के आसपास हो चुका है मेरे ख्याल से, ऑलरेडी बहुत सारे लोगों ने इनरोल किया है। तो आप दस हज़ार होने से पहले आप इनरोल कर लीजिए, उसके बाद मे भी मैं चार्जेबल इसको कर दूंगा, राइट। तो आप मुझे सब्सक्राइब कीजिए, इस चैनल को सपोर्ट कीजिए। तो ले चलता हूँ मैं आपको मेरे स्टॉक्स के ऊपर, जो मैं बताऊंगा फिर भी लोग उसको होल्ड नहीं करेंगे, लेकिन I am not a SEBI registered analyst, please note. तो उसके हिसाब से आपको डिसीजन लेना है। यहाँ पे जो भी कंपनीज कंसिडर कर रहा हूँ सारी की सारी ब्लू चिप कंपनी से फिफ्टी टू वीक्स लो के आसपास ट्रेड कर रहा है। सो यहाँ पे मैं ले चलता हूँ, पहला स्टॉक है मेरे लिए यहाँ पे एच सी एल टेक्नोलॉजी, जो कि एक तरह से आपका इंजीनियरिंग डिजाइन के अंदर काफी अलग ही फोकस कर रहा है, जहां पे ये कंपनी ऑल्दो एक लार्ज कैप कंपनी भी है, लेकिन वहां से काफी ज्यादा ग्रोथ आने वाला है इंजीनियरिंग डिजाइन ऑटोमेशन के अंदर में। तो इसके लिए कंपनी मैंने कंसीडर किया, जहां पे company return equity return capital employed more than twenty percent के ऊपर कंपनी ने मेंटेन किया हुआ है। अगर इस कंपनी का आप अगर स्टॉक प्राइस देखो, यहाँ पे मैंने इससे पहले एस जी एस बताया था, याद रहेगा आपको, मे बी दो तीन हफ्ते चार हफ्ते पहले स्टॉक के अंदर ब्रेकआउट होने वाला है यहाँ पे, फिर भी लोगों ने बाय नहीं किया रहेगा, ट्रस्ट मी, मतलब बाय मतलब उन्होंने एनालिसिस नहीं किया रहेगा, उसके हिसाब से डिसीजन नहीं लिया रहेगा। राइट, अच्छी कंपनी है यहाँ पे, लेकिन हमें फिलहाल ब्लू चिप कंपनीज के बारे में बात करें, एच सी एल टेक्नोलॉजी। तो एच सी एल टेक्नोलॉजी अभी के टाइम पे हम देखें, यहाँ पे स्टॉक ऑलमोस्ट अपने 52 वीक्स लो के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये भाव कम से कम आप देख सकते हो पिछले साल जुलाई मई के आसपास चल रहा था, वही भाव पे आ चुका है। इस कंपनी का फिलहाल पी मल्टीपल कितना है, पी मल्टीपल 20 के आसपास ट्रेड कर रहा है। इस कंपनी का लास्ट थ्री इयर्स का पी मल्टीपल कितना है, 19 के आसपास, मतलब ऑलमोस्ट फेयर प्राइस के आसपास आ चुका है। इससे नीचे अगर, अगर पी आ जाता है, 16 के आसपास आ जाता है, तो समझ जाओ स्टॉक एकदम अंडर प्राइस हो चुका है और स्टॉक के अंदर में एंट्री बनता है with horizon of almost one year के ऊपर का ही। कम से कम डेढ़ साल का प्लानिंग करो, जो भी स्टॉक्स के बारे में बता रहा हूँ, लेकिन अपना एनालिसिस जरूर करो। तो ये कंपनी मेरे ख्याल से अंडर है और काफी अच्छा खासा ग्रोथ है। कंपाउंडिंग इसके लिए कह रहा हूँ, आप यहाँ पे देख सकते हैं कंपाउंडिंग का शेयर प्राइस का ग्रोथ 22% सी ए जी आर से ग्रो हो रहा है कंपनी का लास्ट थ्री इयर्स अगर हम स्टॉक प्राइस देखें, राइट। और ये पहला स्टॉक हो गया। सेकंड स्टॉक की मैं बात कर रहा हूँ एस्ट्रल पॉलिटेक्निक। ये सारी कंपनीज का बिजनेस मेरे चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है, तो बिजनेस नहीं कवर कर रहा हूँ, यहाँ पे जो कंपाउंडर है उसकी बात कर रहा हूँ। तो यहाँ पे नेक्स्ट स्टॉक आप देखोगे, इसका पी फिलहाल 68 के आसपास ट्रेड कर, आप very good company, very good business model, आप जाकर के इस, इसका वीडियो देख लेना, मेरे चैनल पे ऑलरेडी अवेलेबल है। लास्ट थ्री फाइव ईयर्स का P multiple 71, sorry three years का हमको कंसिडर करना है, इतना ही पीछे नहीं आ रहा। लास्ट थ्री इयर्स का पी मल्टीपल 81 के आसपास है और फिलहाल जो पी कितने पे चल रहा है, ऑलमोस्ट आपका 68 के आसपास, मतलब स्टॉक अंडर प्राइस हो चुका है। लेकिन फिर भी स्टॉक के अंदर अगर एंट्री मारना है और मार्केट में जिस तरह करेक्शन चल रहा है, तो मेरे ख्याल से आप 65 के पी के आसपास का भी वेट कर सकते हो। अभी 68 पे चल रहा है, 62 65 के आसपास का पी मल्टीपल कंसिडर करके लॉन्ग टर्म के हिसाब से आप प्लानिंग कर सकते हो। तो इसके लिए स्टॉक कंसीडर करना है। ये सेकंड स्टॉक हो गया। इस कंपनी का अगर हम ग्रोथ देखें, compounding profit growth rate 27% CAGR से कंपनी का स्टॉक प्राइस ग्रो हो रहा है, जो कि काफी ह्यूज ग्रोथ है, मतलब वेल्थ इसने जनरेट करके दिया। और स्टॉक अभी अगर करेक्ट हुआ है तो definitely it's a good option. 52 weeks low के आसपास ट्रेड कर रहा है। थर्ड स्टॉक की बात करूँ दीपक नाइट्राइट, तो यहाँ पे मैं दीपक नाइट्राइट पर अगर लेके चलता हूँ तो दीपक नाइट्राइट का स्टॉक आप देखो अभी के टाइम पे जो ऑलमोस्ट कंपनी के अंदर जो फिलहाल न्यूज़ है या जो उनका जो प्लान क्लोज करने का प्लान बोल रहे हैं, उसकी वजह से स्टॉक के अंदर में काफ़ी करेक्शन हुआ। लेकिन इस कंपनी का मैनेजमेंट काफ़ी बेहतर है, एग्जीक्यूशन कैपेबिलिटी, इनोवेटिव और मैनेजमेंट का जो कैपेक्स का प्लान करते हैं उसके हिसाब से कंपनी का अर्निंग ग्रो होता है, राइट। सो फिलहाल temporary impacted because of sentiment, otherwise company का फंडामेंटल काफ़ी स्ट्रांग है। इस कंपनी का भी 23 के आसपास दिखा रहा है और इस कंपनी का लास्ट थ्री इयर्स का पी मल्टीपल अगर आप चेक करो तो 22 के आसपास, मतलब ऑलमोस्ट अपने फेयर प्राइस के आसपास आ चुका है। तो स्टॉक के अंदर में 1700 के आसपास का एंट्री था, जिसमें ऑलरेडी हमने लिया है 1700 with a long term objective, कम से कम दो साल के हिसाब से, जिसमें ऑलमोस्ट मैं यहाँ से स्टॉक के अंदर में 50% अपसाइड पकड़ के चलता हूँ। 2800 का कंपनी का हाई बनाया था, जो कि अब पिछले साल के भाव पे आ, उसके नीचे आ चुका है एक तरीके से अगर हम देखें, राइट। ये एक स्टॉक, तीसरा चौथा स्टॉक हो गया। पांचवा स्टॉक की बात करूं आपका बजाज फाइनेंस। सो यहाँ पे स्टॉक्स बताने के लिए बहुत सारे कंपनीज है, कंपनी नहीं, कमी नहीं है। इस कंपनी का पी मल्टीपल 48 के आसपास है। कंपनी का ग्रोथ काफ़ी एक्सपोनेंशियल है, काफ़ी ज़्यादा डेटा एनालिटिक्स का यूज़ करे कंपनी ग्रो हुई है, नो डाउट। सो कंपनी का यहाँ पे आप देखो लास्ट थ्री इयर्स का पी मल्टीपल ऑलमोस्ट कितना है, फिफ्टी थ्री का पी मल्टीपल है और अभी के टाइम पे कितने पे कंपनी का मल्टीपल है 48 के आसपास, मतलब स्टॉक अंडर प्राइस है। और मेरे ख्याल से 5300 से लेकर के 5500 के बीच में इस स्टॉक के अंदर में एंट्री करना लॉन्ग टर्म के हिसाब से एक अच्छा इन्वेस्टमेंट साबित हो सकता है। इस कंपनी का ग्रोथ आप चेक कर लो कितना ग्रोथ है इस कंपनी का, ऑलमोस्ट लास्ट थ्री ईयर में 17% सी ए जी आर से कंपनी का पैट ग्रो हो रहा है और 10 साल में तो फिफ्टी टू पर, सॉरी, स्टॉक प्राइस ग्रो हो रहा है 52 परसेंट सी से और पैट इस कंपनी का लास्ट थ्री ईयर में 21 परसेंट सी से ग्रो हो रहा है। Sales growth rate twenty percent C तो क्या प्रॉब्लम है इस कंपनी में? कोई प्रॉब्लम नहीं जस्ट because of market में सेंटीमेंट और एफ I पैसा मार्केट से निकाल चुके हैं इसके लिए। जैसे ही stock market में एंटर करना स्टार्ट करेंगे, आपका सारा का सारा स्टॉक फिर से अठारह हज़ार पे निफ्टी जाएगा और सारे के सारे स्टॉक्स का वैल्यू वो पहुँच जाएगा जहाँ पे वो कंपनी का एक्चुअल वैल्यू होना चाहिए। और जिस कंपनी का बिजनेस अच्छा होगा वही स्टॉक इस टाइम पे ऊपर जाएगा, कोई भी रैंडम कंपनी बिल्कुल नहीं जाने वाला है, राइट। ये फिफ्थ स्टॉक हो गया। उसके बाद यहाँ पे मैं डी मार्ट और एक स्टॉक यहाँ पे कंसिडर करता हूँ, एवेन्यू सुपर मार्ट। तो यहाँ पे एवेन्यू सुपर मार्ट का आप पी मल्टीपल देखो, बीच में 240 के आसपास पहुँच गया था, इसलिए स्टॉक के अंदर में काफी हैवी करेक्शन है। टू वन सिक्सटी थ्री का पी मल्टीपल दिखा रहा है, राइट। और इस कंपनी का लास्ट थ्री इयर्स का पी मल्टीपल अगर आप देखो कितना है, ऑलमोस्ट यहाँ पे वन सिक्सटी के आसपास का पी मल्टीपल दिखा रहा है, अभी 163 के आसपास ट्रेड कर रहा है। तो स्टॉक के अंदर में एंटर करने के लिए ऑलरेडी मैंने यहाँ पे इसका लेवल 3200 का लगा के रखा है। 3200 के आसपास एंट्री ऑलरेडी दे चुका है, उस टाइम पे मैं हमने एंटर भी किया है। इस स्टॉक के अंदर 3200 लास्ट लेवल एंटर करने का मतलब लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट। इस कंपनी ने एक्सपांशन प्लानिंग कर रहे हैं, नंबर ऑफ स्टोर्स इंक्रीज कर रहे हैं। लोगों को लग रहा है कि जितने सारे नए ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म ओपन हो रहे हैं जहाँ से लोग ग्रोसरीज ऑर्डर कर रहे हैं, तो जिससे इनका बिजनेस डाउन हो, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला। लोग आज भी इंडिया में एक्सपीरियंस और बाहर जाना एक तरह से ट्रेडिशन है, जहाँ, जहाँ पे फैमिली के साथ जाना, घूमना और वहाँ से सेलेक्ट करना, बाय करना, वो ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो ये बिजनेस लॉन्ग टर्म में भी चलता रहेगा, नो डाउट, राइट। डिविडेंड ही इतना ज़्यादा आपको मिल जाएगा इस कंपनी से। इस कंपनी का स्टॉक प्राइस 42% परसेंट सी से ग्रो रहा है, मतलब वेल्थ क्रिएट करके दे दिया इसने। और थ्री इयर्स में 16 परसेंट सी का सेल्स ग्रोथ है और 19 परसेंट का प्रॉफिट ग्रोथ है, काफ़ी हाई है, राइट। <clears throat> उसके बाद यहाँ पे मैं कंसिडर करने वाला H D F C bank. H D F C bank, अब यहाँ पे देखो जो भी कंपनीज मैंने कंसिडर किया बिजनेस में कोई इशू नहीं है, कंपनी काफ़ी बेहतर है, सेंटीमेंट के स्टॉक नीचे आया है। बीच में स्टॉक काफ़ी आई थिंक बारह सौ छब्बीस के आसपास भी आई थिंक आया था, बारह सौ सॉरी बारह सौ अड़तालीस, बारह सौ अस्सी के आसपास आया था। अभी के टाइम पे ट्वेंटी के आसपास का पी मल्टीपल दिखा रहा है स्टॉक का, अ ग्रेट कंपनी। यहाँ पे आप चाहो तो आईसीआईसीआई बैंक भी कंसिडर कर सकते हो। लास्ट थ्री इयर्स का इस कंपनी का पी मल्टीपल मैं देखूँ 25 के आसपास, अभी 20 के आसपास ट्रेड कर रहा है। मतलब सारे अच्छे अच्छे बिजनेस अभी के टाइम पे नीचे जा चुके हैं, पी मल्टीपल के हिसाब से अंडर प्राइस हो चुके हैं। प्राइस टू आप बुक वैल्यू पर शेयर अगर निकालो तो उसके हिसाब से ये काफ़ी कम पे ट्रेड होना स्टार्ट हो चुके हैं। पहले जहाँ पे सेवन टाइम एट टाइम ये ट्रेड करती थी कंपनीज, राइट। इस कंपनी का stock price growth rate last three years में फोर परसेंट सी ए है, क्योंकि कंपनी में बहुत ही कंसोलिडेशन इस रेंज में रहा है, राइट। तो यहाँ पे अगर आपको एच डी एफ सी कंसिडर करना है या आप आई सी आई सी भी कंसिडर कर सकते हो, क्योंकि वो कुछ ज़्यादा तेजी से ग्रो रहा है as compare to H D F C bank, right. ये एक स्टॉक हो गया। उसके बाद लास्ट कंपनी के बारे में बात करने वाला एशियन पेंट, जहां पे लोगों को लगता है कि ग्रासिम अपना इन्वेस्टमेंट दस हज़ार करोड़ करके इस कंपनी का मार्केट शेयर छीन लेगा, जिससे स्टॉक प्राइस में करेक्शन आया। ऐसा कुछ नहीं होने वाला है कि हर एक कंपनी अपना मार्केट शेयर बना करके रखता है, मे बी थोड़ा बहुत इंपैक्टेड रहेगा, लेकिन ओवरऑल उनको उतना करने में टाइम लग जाएगा। जिस हिसाब से एशियन पेंट आपका किचन वेयर्स में भी इंटर कर चुका है, इंटीरियर डिजाइन में भी इंटर कर चुका है, राइट। सो कंपनी का पी मल्टीपल 84 का दिखा रहा है और लास्ट थ्री इयर्स का पी मल्टीपल आप चेक करो, लास्ट थ्री इयर्स का पी मल्टीपल अराउंड 84 के आसपास, मतलब फेयर प्राइस के आसपास चल रहा है। लेकिन फिर भी स्टॉक के अंदर में एंटर करने का सही वैल्यू मेरे ख्याल से अराउंड 75 पी मल्टीपल पे एंटर करके लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट ऑलमोस्ट 50% का रिटर्न जनरेट कर सकते हैं आने वाले एक से डेढ़ साल, डेढ़ साल का प्लानिंग की बात करो, डेढ़ साल के नीचे नहीं जो भी स्टॉक यहाँ पे मैंने डिस्कस किया है। यहाँ पे 24% सी ए जी आर से कंपनी का स्टॉक प्राइस ग्रो हो रहा है और पैट 13%, सेल्स 15%। तो यहाँ पे जो भी कंपनीज मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ ना, सारी की सारी कंपनी बिजनेस बेहतर है, सारी के सारे स्टॉक्स ऑलमोस्ट 52 वीक्स लो के करीब आ चुके हैं, सारी की सारी कंपनीज ऑलरेडी कंपाउंडर रह चुके हैं और कंपाउंडर आने वाले वक्त में भी रहेंगे। कुछ ऐसी कंपनीज है जैसे बजाज फाइनेंस 70% कंज्यूमर फाइनेंस पे मार्केट शेयर है, एशियन पेंट 70% के, आ, 65% के ऊपर मार्केट शेयर है, एच सी एल टेक्नोलॉजी आपका इंजीनियरिंग डिजाइन और ऑटोमेशन में काफ़ी ज़्यादा फोकस करे, जहाँ पे एल टी टी एस और टाटा एल जी जैसी कंपनी जो लोअर स्केल पे वहाँ पे वो हायर स्केल पे परफॉर्म कर रहा है, राइट। तो और दीपक नाइट्राइट भारत सेंटीमेंट के हिसाब से डाउन है, लेकिन ओवरऑल कंपनी का 1800 करोड़ का कैपेक्स की वजह से कंपनी आने वाले टाइम में और ज़्यादा बेहतर कर पाएगा चाइना प्लस वन स्ट्रैटेजी के हिसाब से। तो यहाँ पे जो भी कंपनीज मैंने यहाँ पे कंसिडर किया, मेरे ख्याल से जो भी बाय करना चाहते हैं अपना एनालिसिस जरूर करें, लेकिन कड़वा सच ये है कि दो साल तक कोई भी होल्ड करने का पोटेंशियल नहीं लगता मार्केट में, सिर्फ पाँच लोग रखेंगे सौ में से, राइट। तो अगर आप होल्ड कर सकते हो दो साल के लिए तब इस स्टॉक के बारे में सोच सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ इस चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो और इससे पहले के सारे वीडियोस देख करके लो ताकि आप सीख सको। ग्रेट पेनी स्टॉक का वीडियो ज़रूर देखना, बहुत ही अच्छी कंपनी है। आ, अगर आपको अच्छा लगे तो और लोगों तक शेयर करें और कोर्स में एनरोल करें, जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाएं ताकि वो सीख सके, स्टूडेंट, कॉलेज, इंजीनियर, जहाँ पे भी आपको डिस्ट्रीब्यूट करना कीजिए। Thank you so much, will connect in next video.